सबको मेरा प्रणाम। मेरा नाम रावूरी पद्मश्री है। मैं खम्मम ज़िले के कोणिजर्ला मंडल के ZPHS Singarayapalem में काम कर रही हूँ। दसवीं कक्षा के छात्रों को स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको ऐसा पाठ पढ़ाने जा रही हूँ जिसे सुनने के बाद आपके विचार में उन्नत लक्ष्य जरूर उत्पन्न होंगे। आज का पाठ है धरती के सवाल अंतरिक्ष के जवाब। धरती शब्द का पर्यायवाची शब्द है धरा, पृथ्वी, अवनी, वसुधा, इला, मेधिनी आदि। अंतरिक्ष शब्द का पर्यायवाची शब्द है गगन, नभ, अंबर, व्योम, आकाश, अनंत, आसमान, तारापथ आदि। सवाल शब्द का अर्थ है प्रश्न और जवाब का अर्थ है समाधान। अब आप समझ गए बच्चों, धरती प्रश्न पूछ रही है तो आसमान यानी अंतरिक्ष समाधान दे रहा है। धरती जैसे शिष्य पूछने पर आकाश जैसे गुरु उत्तर दे रहे हैं। कुछ बालकों के प्रश्नों के उत्तर महान व्यक्ति हमारे पूर्व राष्ट्रपति श्री अब्दुल कलाम जी के समाधान और इंडिया टुडे साप्ताहिक पत्रिका वालों के द्वारा पूछे गए प्रश्नों के उत्तर अब्दुल कलाम जी के शिष्या भारत की प्रथम मिसाइल वुमेन टेसी थॉमस जी के समाधान हम इस पाठ के द्वारा जानेंगे। इन दोनों के समाधान हमारे लिए बहुत प्रेरणादायक हैं। उन्नत लक्ष्य रखना ही नहीं, उसे पाने के लिए अधिक परिश्रम भी करना चाहिए। इस पाठ के द्वारा हम इस विषय को भी सीखेंगे। तो चलिए बच्चों, पाठ की ओर चलेंगे। यहाँ पर है उन्मुखीकरण। विधाता द्वारा बनाई गई सृष्टि में अनेक जीव जंतुओं ने इस संसार में जन्म लिया है। विधाता शब्द का अर्थ है ब्रह्मा या भगवान।
तो भगवान के द्वारा बनाए गए सृष्टि में, इस संसार में मानव ही अकेला मानव ही नहीं, हमारे साथ अनेक जीव जंतुओं, पशु पक्षियों और पेड़ पौधे आदि जन्म लिया। यानी बच्चों, భగవంతుడి సృష్టిలో కేవలం మనిషి మాత్రమే కాదు, మనిషితో పాటు ఎన్నో పశుపక్షులు, జంతువులు, చెట్లు ఇవన్నీ కూడా మన సృష్టిలో సృష్టించబడినటువంటివి. जिसमें पशु पक्षियों को मानव की तुलना में कुछ विशिष्ट प्राकृतिक गुण प्राप्त हुए हैं। विशिष्ट प्राकृतिक गुण प्राप्त हुए हैं, यानी मनुष्य से भी पक्षियों में, पशुओं में भी विशिष्ट गुण हैं। वे क्या है? पक्षी तो आसमान में उड़ता है, मछली पानी में तैरती है, चीता तेजी से दौड़ता है। ये पूरे कुछ विशिष्ट लक्षण हैं। लेकिन मनुष्य में भी एक विशिष्ट लक्षण है, वो है अपने मन के जो भाव है वह वो अपने बातों के द्वारा बता सकता है और बुद्धि भी है, सोच भी सकता है। इस सोच के सहारे वह इस सृष्टि में अनेक साधनों को खोज निकाला है। इससे हम अनेक सुख सुविधाएं पा रहे हैं। इस प्रकार हर एक में कुछ ना कुछ विशिष्ट लक्षण तो जरूर हैं। पक्षियों को मुक्त आकाश में विचरण करते देखकर हम यही सोचेंगे कि काश हम भी उनकी तरह आकाश में ऊंची उड़ान भर पाते। हम जब भी आकाश में देखते हैं तो पक्षी दिखाई देते हैं। पक्षी को देखने पर हमें क्या लगता है? हम भी, हमें भी पंख होता तो हम भी आकाश में ऊंची उड़ान भर पाते हैं ना, इस प्रकार हम सोचते हैं। इसी आकांक्षा ने विल्बर राइट व ओरोविल राइट भाइयों को हवाई जहाज की खोज की प्रेरणा दी। इसी प्रकार सोचकर, इसी प्रकार सोचकर, इसी आकांक्षा, आकांक्षा शब्द का अर्थ है కోరిక. ఈ కోరికతోటే విల్బర్ రైట్ వా, వా यानी और, ओरोविल राइट, ओरोविल राइट ये दो भाइयों ने, भाइयों को हवाई जहाज की खोज, హవాయి జహాజ్ అంటే ఆకాశంలో ఎగిరేటటువంటి ఏదన్నా ఒక వాహనాన్ని కనుక్కుంటే బాగుండు అనేటటువంటి ప్రేరణ కలిగింది.
और उन्होंने आकाश में उड़ने वाले हवाई जहाज का आविष्कार किया. ఈ విధంగా వాళ్ళు ఆకాశంలో ఎగిరేటటువంటి ఒక హవాయి జహాజ్, इस शब्द का अर्थ है ఏరోప్లేన్, విమానాన్ని కనుగొన్నారు. समझ में आई बच्चों? यह उन्मुखीकरण का जो अनुच्छेद है वह अपने आप पढ़ लीजिए. और पी नीचे प्रश्न दिए गए हैं, तीन प्रश्न, प्रश्नों के उत्तर भी दीजिए। हवाई जहाज का आविष्कार किसने किया? अभी पढ़े ना बच्चों, हवाई जहाज का आविष्कार विल्बर राइट व ओरोविल राइट भाइयों ने किया। और उड़ते हवाई जहाज को देखकर आपको क्या लगता है, क्यों? उड़ते हवाई जहाज को देखकर हमें क्या लगता है? हम भी हवाई जहाज में चढ़े तो कैसा लगता है, नीचे देखे तो धरती पर मानव पेड़ पौधे कैसे दिखते हैं, ये पूरे हमें लगता है, मन में लगता है। और है पशु पक्षी और मानव गुणों में क्या अंतर है? पशु पक्षी और मानव गुणों में क्या अंतर है? अंतर शब्द का अर्थ है భేదం. పశు పక్షులకి మరియు మనుషులకు ఉన్నటువంటి భేదం ఏమిటి? मनुष्य में तो हम पहले भी जान चुके हैं, जान लिए हैं हम पहले ही। क्या है वह? मनुष्य तो बात कर सकता है और सोच सकता है, और पशु पक्षियों में भी कुछ विशिष्ट ज्ञान है। पशु तो पक्षी पक्षी तो आकाश में उड़ते हैं और चीता जैसे प्राणी तो तेजी से दौड़ता है। इस प्रकार हमने पढ़ लिए हैं, वही उत्तर हम लिख सकते हैं। देखिए एक बार यहाँ पर उत्तर भी हैं, स्क्रीनशॉट निकाल कर आप भी पढ़ लीजिए बच्चों। और बाद में है उद्देश्य। यह पाठ हमें क्यों दिया गया है? क्योंकि बच्चों यहाँ देखिए उद्देश्य, देश की सुरक्षा का कार्य అత్యంత మహాన్ కార్య है। దేశ్ की సురక్ష అంటే దేశం యొక్క రక్షణ బాధ్యత. అత్యంత, అతి ప్లస్ అంత్, సంధి విచ్ఛేద్ करे तो అతి ప్లస్ అంత్. చాలా అత్యంత గొప్ప పని ఏంటంటే దేశాన్ని కాపాడటం, దేశాన్ని సురక్షితంగా ఉంచుకోగలడం. इसके लिए अनेक प्रकार के नवीन तथा वैज्ञानिक उपकरण अपना विशेष दायित्व निभाते हैं। इसके लिए దీని కొరకు अनेक प्रकार के, एक शब्द का विलोम शब्द है अनेक, अनेक प्रकार के नवीन, नवीन शब्द का विलोम शब्द है पुराना, तथा वैज्ञानिक, वैज्ञानिक शब्द में प्रत्यय क्या है? इक।
वैज्ञानिक उपकरण अपना विशेष दायित्व నిభాతే हैं. మరి ఈ విధంగా దేశాన్ని కాపాడుకోవాలనుకున్నప్పుడు మరి కాపాడుకోవడానికి కావలసినటువంటి కొత్త కొత్త రకరకాలైనటువంటి ఆయుధాలు, ఉపకరణాలు మనకి అవసరం ఉంటాయన్నమాట. उन्हीं में कृत्रिम उपग्रह, राकेट, मिसाइल तथा रासायनिक वायु आदि का आविष्कार हुआ है. వాటిల్లో మనం ముఖ్యంగా చెప్పుకోదగినవి కృత్రిమ ఉపగ్రహాలు, రాకెట్, మిజైల్ तथा रासायनिक वायु. इस पाठ के द्वारा छात्रों में देश की सुरक्षा की भावना जागृत कराना. जागृत कराना इस शब्द का अर्थ है జాగృతం చేయటం, మేల్కొల్పటం. इस पाठ के ద్వారా, ఈ పాఠం ద్వారా విద్యార్థుల్లో దేశం యొక్క రక్షణ అనేటటువంటి భావనని జాగృతం చేయటము और उपकरणों का आविष्कार करने वाले वैज्ञानिकों की जानकारी देना इस पाठ का मुख्य उद्देश्य है. जो सुरक्षा के लिए उपकरणों का खोज करते हैं, ఎవరైతే దేశ సురక్షత కోసం ఆయుధాలని తయారు చేస్తారో, వాటిని కనుగొంటారో అలాంటి శాస్త్రవేత్తలు, వైజ్ఞానికం, శాస్త్రవేత్తల గురించి తెలుసుకోవటం ఈ పాఠం యొక్క ముఖ్య ఉద్దేశం. और इस पाठ का विधा क्या है? विधा विशेष. प्रस्तुत पाठ साक्षात्कार विधा में है. किस विधा में है बच्चों? साक्षात्कार विधा. साक्षात्कार शब्द का अर्थ क्या है? इंटरव्यू, मुखामुखी। किसी भी बड़े व्यक्ति के बारे में या आम, उनके बारे में हम जानने के लिए क्या करते हैं, इंटरव्यू के द्वारा प्रश्न पूछकर उत्तर जानते हैं, जान लेते हैं, वह उसे हम साक्षात्कार कहते हैं। इस पाठ भी साक्षात्कार विधा में है। हमें भी हमारे एग्ज़ाम में तीन प्रश्न दिए जा, जाते हैं विधाओं से। विधाओं में एक विधा हमारे हिंदी विधाओं में एक है साक्षात्कार विधा। इसमें प्रश्न कैसे पूछते हैं मालूम? देश के राष्ट्रपति से साक्षात्कार के लिए प्रश्नावली तैयार कीजिए और पीवी सिंधु का साक्षात्कार लेने के लिए एक प्रश्नावली तैयार कीजिए। इस प्रकार के प्रश्न भी पूछ पूछ सकते हैं। इसीलिए आप भी इस पाठ को ध्यान से पढ़कर समझ लीजिए कि किसी का भी इंटरव्यू लेने के लिए, साक्षात्कार लेने के लिए प्रश्न कैसे पूछना है, इसके बारे में आप जान लीजिए बच्चों। और प्रश्नोत्तर द्वारा की जाने वाली प्रक्रिया ही साक्षात्कार है। यहाँ पर है वह देखिए, समझ में समझ लीजिए बच्चों, प्रश्नोत्तर द्वारा प्रश्नोत्तर द्वारा की जाने वाली प्रक्रिया ही साक्षात्कार है। साक्षात्कार के साक्षात्कार के लिए उद्देश्ययुक्त प्रश्नावली का होना आवश्यक है। हम किसी का भी साक्षात्कार लेने के लिए क्या करना है बच्चों, पहले प्रश्नावली तो तैयार करना है। अब यह देखिए विषय प्रवेश। आज हमारे यहाँ जब भी अंतरिक्ष विज्ञान और मिसाइल की बात की जाती है तो सभी के मस्तिष्क में एक ही नाम गूंजता है। कौन सा नाम है वह? एपीजे अब्దుల్ కలాం. ఆజ్ హమారే యహా, ఇప్పుడు మన దగ్గర ఎప్పుడైనా సరే అంతరిక్ష విజ్ఞానం గురించి, మిజైల్ గురించి ఎప్పుడైనా మనము హమారే మస్తిష్క్ మస్తిష్క్ మెదడులో ఒకటే పేరు వస్తుంది, ధ్వనిస్తుంది. ఏంటా పేరు? ఏపీజే అబ్దుల్ కలాం. सच्चे अर्थों में वे देश के ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया के आदर्श हैं। बल्कि और कि, बल्कि तो आदि शब्द दो शब्दों या दो वाक्यों को जोड़ते हैं। इस तरह प्रयुक्त होने वाले शब्दों को समुच्चय बोधक कहते हैं। बल्कि यह तो समुच्चय बोधक हैं। और सच्चे अर्थों में वे देश के ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया पूरी दुनिया के आदर्श हैं। అబ్దుల్ కలాం గారు కేవలం మన దేశానికే కాదు, పూర్తిగా ప్రపంచం మొత్తానికి కూడా ఆదర్శప్రాయుడు. उन्होंने दुनिया के मानचित्र में भारत को जो स्थान दिलाया है उसके लिए भारतवासी उनके ऋणी हैं। మానచిత్ర మానచిత్ర అంటే ప్రపంచ పటం, దునియాకే మానచిత్ర. ప్రపంచ పటంలో భారతదేశానికి ఏ స్థానాన్ని అయితే అతను అందించాడో అందుకు భారతీయులంతా కూడా ఎప్పటికీ అతనికి రుణపడి ఉంటాం. భారత్వాసి, भारत वासी, इसमें प्रत्यय वासी। मैं गर्व के साथ कहना चाहती हूँ कि वे मेरे गुरु हैं। मैं गर्व के साथ कहना चाहती हूँ, అతను నా గురువు అని చెప్పుకోవడానికి నేను చాలా గర్వపడుతున్నాను. ये पूरे सेंटेंस जो है उन सेंटेंस को, इन वाक्यों को इतने सुंदर विचार रखने वाली भारत की प्रथम मिसाइल वुमन शिष्या टेसी थॉमस और उनके गुरु एपीजे अब्दुल कलाम के बारे में जानने के लिए आगे बढ़े। ये पूरे वाक्य किसने बताए? बताए शिष्या टेसी थॉमस ने बताई। यह किनके शिष्या हैं? एपीजे अब्दुल कलाम जी के शिष्या हैं। अब उन दोनों के बारे में हम आगे पढ़ेंगे। चलिए बच्चों, अब्दुल कलाम जी के बारे में पहले जान लेंगे हम। तमिलनाडु के रामेश्वरम की गलियों में समाचार पत्र बेचने वाला एक निर्धन बालक एक दिन सुप्रसिद्ध वैज्ञानिक तथा भारत का राष्ट्रपति बनेगा, ऐसा किसी ने सपने में भी नहीं सोचा था। तमिलनाडु के रामेश्वరం की గలియోं में, గల్లీలు, సందులు, తమిళనాడులోని రామేశ్వరం యొక్క సందుల్లో సమాచార్ పత్ర బేచనే వాలా, సమాచార్ పత్ర న్యూస్ పేపర్, అఖ్బార్ బేచనే వాలా ఏక్ నిర్ధన్ బాలక్, నిర్ధన్ ధనము లేని పేద పిల్లవాడు, ఏక్ దిన్ సుప్రసిద్ధ్, इसमें उपसर्ग क्या है? सु, सुप्रसिद्ध वैज्ञानिक, वैज्ञानिक इसमें प्रत्यय इक है। సుప్రసిద్ధ వైజ్ఞానిక్ తథా భారత్ కా రాష్ట్రపతి బనేగా. అలాంటి పిల్లవాడు గల్లీల్లో సందుల్లో న్యూస్ పేపర్ అమ్ముకుంటూ తిరుగుతున్నటువంటి ఒక పేద పిల్లవాడు ఒకరోజు పెద్ద వై శాస్త్రవేత్త అవుతాడని కానీ, భారతదేశానికి రాష్ట్రపతి అవుతాడని కానీ ఐసా కిసీనే సప్నే మే భీ నహీ సోచాతా. ఆ విధంగా ఎవ్వరూ కూడా కలలో కూడా ఊహించలేదు. किंतु उस गरीब बालक ने अपनी प्रतिभा, परिश्रम और लगन से यह सिद्ध कर दिखाया कि मनुष्य के लिए विश्व में कुछ भी असंभव नहीं है। అతను అలాంటి పేద విద్యార్థి, పేద పిల్లవాడు అపని ప్రతిభ, పరిశ్రమ్, పరిశ్రమ్ శ్రమ, ఔర్ లగన్ శ్రద్ధ, ఈ మూడిటితోటి నిరూపించాడు. ఏమని? మనిషి के लिए విశ్వ మే కుచ్ భీ అసంభవ్ నహీ హై. మనిషి తలుచుకుంటే వి- ప్రపంచంలో ఏది అసంభవం అనేది లేదు అని నిరూపించాడు. असंभव शब्द का विलोम शब्द है संभव.
मन में अगर चाह हो तो उसे राह अपने आप मिल जाती है। अगर मन में चाह हो तो, మన మనసులో కోరిక ఉంటే, उसे राह अपने आप मिल जाती हैं। अपने आप मिल जाती हैं। రాహ్ అంటే మార్గం, ఆ మార్గం తానంతటదే లభిస్తుంది. जी हाँ, यह बालक कोई और नहीं, यह बालक कौन है? कोई और नहीं है, बल्कि हमारे पूर्व राष्ट्रपति और मिसाइल मैन के नाम से प्रसिद्ध भारत रत्न अबुल फकीर जैनुलाबुद्दीन अब्दुल कलाम है। समझ में आई बच्चों? वह लड़का कौन है? हमारे पूर्व राष्ट्रपति एपीजे अब्दुल कलाम जी हैं। ये अबुल, एपी फकीर, जे जैनुलाबुद्दीन अब्दुल कलाम जी हैं। ओके बच्चों, और उनके बारे में और जानकारी हम जानेंगे। क्या है बच्चों, अब्दुल कलाम हमारे पूर्व राष्ट्रपति हैं, राष्ट्रपति थे। आ, ये प्रथम वैज्ञानिक थे जो राष्ट्रपति बने थे। हमारे राष्ट्रपतियों में वैज्ञानिक राष्ट्रपति बनना तो पहला रा-, वैज्ञानिक राष्ट्रपति हैं। और ये अब्दुल कलाम जी को विज्ञान के क्षेत्र में अपने उत्कृष्ट योगदान के लिए भारत के नागरिक सम्मान के रूप में 1981 में पद्म भूषण और 1990 में पद्म विभूषण दिया गया था। इन्हें 1997 में भारत के सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न से भी सम्मान, सम्मानित किया गया था। कलाम ऐसे तीसरे राष्ट्रपति रहे हैं जिन्हें भारत रत्न का सम्मान राष्ट्रपति बनने से पूर्व ही प्राप्त हुआ है। अन्य दो राष्ट्रपति सर्वेपल्ली राधाकृष्णन और डॉक्टर जाकिर हुसैन हैं। ఒక శాస్త్రవేత్త రాష్ట్రపతి కావడం అనేది అబ్దుల్ కలాం గారే మొట్టమొదటి వారు మన భారతదేశానికి రాష్ట్రపతిగా అయినటువంటి శాస్త్రవేత్త. ఈయన విజ్ఞాన శాస్త్రంలో ఎంతో గొప్పగా సాధించినందుకు గాను భారత, భారత ప్రభుత్వం వారు వీరికి పంతొమ్మిది వందల ఎనభై ఒకటిలో పద్మభూషణ్, పంతొమ్మిది వందల తొంభైలో పద్మవిభూషణ్ తోటి సన్మానించారు. తర్వాత పంతొమ్మిది వందల తొంభై ఏడులో మన యొక్క ఉన్నత పురస్కారమైనటువంటి భారతరత్నను కూడా అందించారు.
కలాం గారు రాష్ట్రపతి అవ్వడానికి ముందే ఆ యొక్క భారతరత్నని స్వీకరించారు. స్వీ భారతరత్న వచ్చిన తర్వాతనే ఇతను రాష్ట్రపతి అయ్యారు. ఇలాంటి రాష్ట్రపతుల్లో ఇతను మూడవ వారు. మొదటి వారు రాష్ట్రపతి సర్వేపల్లి రాధాకృష్ణన్ గారు, రెండవ వారు డాక్టర్ జాకీర్ హుస్సేన్ గారు. एपीजे अब्दुल कलाम ने पोखरण में दूसरी बार न्यूक्लियर विस्फोट भी परमाणु ऊर्जा के साथ मिलाकर किया। इस तरह भारत ने परमाणु हथियार के निर्माण की क्षमता प्राप्त करने में सफलता आर्जित की। పోఖ్రాన్లో అణుపరీక్ష చేసి మన దగ్గర కూడా అణ్వాయుధాలని ఏర్పాటు చేశారు. అందువల్ల ఇతన్ని మనము చాలా గొప్పగా చెప్పుకోగలం. మనం ఇతని వల్లనే మన భారతదేశానికి మంచి ఉన్నత స్థానము లభించింది. अब देखिए बच्चों, राष्ट्रपति काल कार्यकाल के दौरान कुछ बालकों ने उनका साक्षात्कार लिया था। प्रस्तुत है उसी की कुछ झलकियाँ। राष्ट्रपति कार्यकाल के दौरान कुछ बालकों ने కొంతమంది పిల్లలు ఈ యొక్క రాష్ట్రపతి గారిని సాక్షాత్కార్ ఇంటర్వ్యూ తీసుకున్నారు. प्रस्तुत है उसी की कुछ झलकियाँ, उनमें से कुछ यहाँ पर दिए गए हैं, आप देखिए बच्चों। बालक प्रश्न पूछ रहे हैं, बढ़ती जनसंख्या और अन्य कई प्रकार की सामाजिक समस्याएं हैं जो हमारे देश में किसी महामारी की तरह फैली हुई हैं, उनके बारे में जागरूकता लाने के लिए हम छात्र क्या कर सकते हैं? समझ में आई बच्चों आपको यह प्रश्न? बढ़ती जनसंख्या, आबादी, बढ़ती जनसंख्या, आबादी बढ़ रहा है हमारे भारत में, और अन्य कई प्रकार की सामाजिक समस्याएं हैं। జనాభా పెరగటం వల్ల చాలా సమస్యలు కూడా పెరుగుతున్నాయి. మన जो हमारे देश के में किसी महामारी की तरह फैलाई फैली हुई हैं। మహమ్మారి మహమ్మారిలాగా సమస్యలన్నీ పెరిగిపోతూ ఉన్నాయి. उनके बारे में जागरूकता लाने के लिए हम छात्र क्या कर सकते हैं? हम छात्र उनका उनके बारे में जागरूकता लाने के लिए क्या कर सकते हैं? छात्र पूछ रहे हैं हम क्या करना है, इस समस्या को हमें हम कैसे सुलझा सकते हैं? इस प्रकार पूछने पर अब्दुल कलाम जी ने उत्तर दिए। देखिए बच्चों, इसमें दो राय नहीं कि हमारे देश के सामने बढ़ती जनसंख्या और अन्य कई सामाजिक समस्याएं हैं। दो राय, दो రాయ్, ఆ రాయ్ అంటే అభిప్రాయాలు, రెండు అభిప్రాయాలు ఏమీ లేవు. మత్ రాయ్ కా అర్ధ హిందీ మే మత్. రెండు అభిప్రాయాలు లేవు. ఏమిటవి? జనాభా పెరుగుతుంది ఒకటి, రెండవది సామాజిక సమస్యలు కూడా చాలా ఉన్నాయి. पर साथ ही हमें यह भी नहीं भूलना चाहिए कि पूरे विश्व में भारत ही एकमात्र ऐसा देश है जहां 50% से भी अधिक युवा शक्ति युवा शक्ति हैं। आबादी बढ़ रही है, लेकिन आबादी के साथ, जनसंख्या के साथ हमें ध्यान में रखने की बात यह है कि हमारे पास पचास पचास प्रतिशत से भी अधिक युवा शक्ति हैं। युवा शक्ति हमारे पास फिफ्टी परसेंट है, ప్రతిశత్ శాతం యాభై శాతం వరకు మన దగ్గర యువశక్తి ఉంది. జనాభా పెరుగుతున్నప్పటికీ కూడా మనం గుర్తించాల్సిన విషయం ఏంటంటే ఆ జనాభాలో ఫిఫ్టీ పర్సెంట్ యాభై శాతం కంటే ఎక్కువ యువత యువత ఉంది. యువత వల్ల ఏంటి లాభం? जो देश के आर्थिक विकास में प्रमुख योगदान दे रही हैं। देश देश के देश के ఆర్థిక వికాస్ మే ఆర్థిక అభివృద్ధిలో వీళ్ళు ప్రముఖ పాత్ర వహిస్తున్నారు. यह भी देखने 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 में आया है कि जहाँ कहीं भी महिला साक्षरता दर अधिक है, वहाँ यह साक्षरता दर बढ़ती जनसंख्या को नियंत्रित करने में कारगर साबित हुई है। ఇక్కడ గుర్తించాల్సినటువంటి విషయం ఏంటంటే ఎక్కడైతే సాక్షరత, సాక్షర్ इसका विलोम शब्द है निरक्षर, साक्षर निरक्षर। जहाँ भी जहाँ महिला साक्षरता अधिक रहता है वहाँ इस समस्या जो है उन सम, इन समस्याओं को नियंत्रण करने में कारगर साबित साबित हुई हैं। कारगर शब्द का अर्थ है, कारगर శబ్ద కా అర్థ హై ప్రయోజనకరమైన రిజల్ట్ వచ్చిందనమాట. ఏంటి అంటే ఎక్కడైతే ఆడవాళ్ళు చదువుకున్నారో అక్కడ ఈ సమస్యల పట్ల, ఈ జనాభా జనసంఖ్య పట్ల నియంత్రించటంలో కాస్త మనం ప్రయోజనకరమైనటువంటి లాభదాయకమైనటువంటి రిజల్ట్ని మనం అక్కడ చూడగలిగాము. एक छात्र होने के नाते आप सब कम से कम पांच महिलाओं को शिक्षित करें। क्या करना चाहिए बच्चों? एक छात्र कम से कम తక్కువలో తక్కువ पांच महिलाओं को शिक्षित करे जो पढ़ना लिखना नहीं जानती, जो निरक्षर हैं, निरक्षर महिलाओं को, पांच महिलाओं को आप शिक्षित करें।
साथ ही आप उन्हें समाज की उन प्रमुख समस्याओं के बारे में भी बताएं। साथ साथ क्या करना चाहिए, समाज में जो समस्याएं हैं उन समस्याओं के बारे में भी बताना चाहिए, जिनसे आजकल की महिलाओं को संकट का सामना करना पड़ रहा है। आजकल महिलाएं कौन सी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है, देखिए बच्चों आप बताइए। आजकल स्त्रियां, महिलाएं अनेक समस्याओं का सामना करना पड़ रही हैं। वह समस्या क्या है, वे समस्याएं क्या है? प्रमुख है अशिक्षा, अशिक्षा और आर्थिक निर्भरता, जाति बंधन, स्त्री नेतृत्व का अभाव और पुरुषों का उनके प्रति अनुचित दृष्टिकोण, बाल्य विवाह, दहेज प्रथा, भ्रूण हत्याएं, अत्याचार आदि। ये पूरे समस्याओं को, अ, प-, समस्याओं के सामना करना पड़ रहा है। इन समस्याओं के बारे में महिलाओं को शिक्षित करना जरूरी है, तभी आबादी को हम जन बढ़ती जनसंख्या को कम कर सकते हैं और समाज में जो समस्याएं हैं, समस्याएं हैं उन समस्याओं का भी परिष्कार हम कर सकते हैं। समझ में आए ना बच्चों? आबादी, ये इस प्रश्न के उत्तर हम तीन वाक्यों में दे सकते हैं। एक है महिलाओं को शिक्षित करना, पांच महिलाओं को शिक्षित करना, और दूसरा है हमारे समाज के जो समस्या है उन समस्याओं के बारे में स्त्रियों को बताना, और है हमारे पास पचास प्रतिशत से भी अधिक युवा शक्ति हैं, इन युवा शक्तियों से क्या लाभ हैं, हमारे देश में आर्थिक विव-, विकास में प्रमुख योगदान दे सकते हैं। और, और एक प्रश्न भी पूछा गया है, देखिए बच्चों यहाँ पर वह प्रश्न क्या है, भारत के, भारत के राष्ट्रपति के रूप में आप बाल मजदूरी की समस्या को समाप्त करने के लिए क्या सुझाव देना चाहेंगे? भारत के राष्ट्रपति के रूप में आप बाल मजदूरी, बाल मजदूरी का अर्थ क्या है? बाल कार्मिक व्यवस्था, बाल मजदूरी की समस्या, బాల కార్మిక వ్యవస్థని సమాప్తి करने के लिए పోగొట్టడానికి आप क्या सुझाव देना चाहेंगे? సుజావ్ సలహా సూచనలు ఇస్తారు అని అడుగుతున్నారు. अब्दुल कलाम, कानूनन बाल मजदूरी करवाना एक अपराध है। कानूनन, कानूनन शब्द का अर्थ क्या है? చట్టపరంగా, న్యాయపరంగా. మజ్దూరీ, బాల్ మజ్దూరీ కర్వానా, బాల్ మజ్దూరీ కర్వానా అంటే ఈ యొక్క బాల కార్మిక వ్యవస్థని అంటే పిల్లలతోటి పని చేయించుకోవడం అనేది చాలా నేరం. इस दशक के अंत तक हमें इसे जड़ से समाप्त करने का प्रयास करना चाहिए. ఈ ఈ దశాబ్దం అయిపోయే లోపు మనము ఈ సమస్యని జడ్ సే సమాప్त करने का प्रयास करना चाहिए. जड़ से, జడ్ శబ్ద కా అర్థ క్యా హై? మూలాల్లోంచి అంటే కూకటి వేళ్లతోటి ఈ సమస్యను మనం పరిష్కరించడానికి ప్రయత్నించాలి. ప్రయాస్ కన్నా చాహియే, ప్రయత్న కన్నా चाहिए. जड़ से ही क्यों समाप्त करना है? किसी भी समस्या को हम ऊपर से समाप्त करने के लिए सोचेंगे तो और फिर अपने आप बढ़ने बढ़ते ही जाएगा. इसीलिए जो भी समस्या है उन समस्या को हम కూకటి వేళ్ళ నుంచి పెకలించాలి అంటారు కదా, ఆ విధంగా ఆ సమస్య ఏదైతే ఉందో ఆ సమస్యని మొత్తం పోయేటట్టుగా ప్రయత్నించాలి. भारतीय संसद ने भी संविधान संशोधन अधिनियम 2002 के माध्यम से 6 से 14 वर्ष के बच्चों के लिए शिक्षा पाने के अधिकार को मौलिक अधिकार के रूप में घोषित कर दिया था। भारतीय संसद, संसद पार्लियामेंट, भारतीय संसद ने संविधान, संविधान शब्द का अर्थ है రాజ్యాంగము, संशोधन अधिनियम के संशोधन शब्द का अर्थ है సవరణ. ఈ సవరణ క్రింద ఏం చేశారంటే చేసే చౌదహ వర్ష ఆరు నుంచి పద్నాలుగు సంవత్సరాల వయసు ఉన్నటువంటి పిల్లలు శిక్ష పానేకే అధికారుకో చదువుకునేటటువంటి చదువుకునేటటువంటి పరిస్థితిని కల్పించాలి. ఇది వాళ్ళ యొక్క ప్రాథమిక హక్కుల్లో చేర్చడం జరిగింది. मौलिक अधिकार के रूप में घोषित कर दिया गया है। यह बहुत ज़रूरी है कि बच्चे अभिभावकों को नशाखोरी से मुक्ति दिलाने के लिए मुहिम चलाए. ఇక్కడ ఫస్ట్ పిల్లవాడిని బాల్ మజ్దూర్ నుంచి దూరం చేయడానికి ఫస్ట్ కావాల్సింది ఏంటంటే అభిభావకం, సంరక్షకులు ఎవరైతే ఉన్నారో వాళ్ళ నుంచి వాళ్ళ యొక్క మాదక ద్రవ్యాల అలవాటు ఏదన్నా ఉంటే నషాకోరి అది మాన్పించడానికి ప్రయత్నం చేయాలి.
దీనికోసం ముహిం చలాయే, యుద్ధమే చేయాలి అంటే దాన్ని ఎదుర్కోవడానికి బాగా ప్రయత్నించాలి. और प्रौढ़ शिक्षा के माध्यम से उन्हें शिक्षित करने की व्यवस्था भी करे। उसके साथ क्या करना चाहिए? ప్రౌఢ శిక్షా కేంద్ర, వయోజన విద్యా కేంద్రాలు, పెద్దవాళ్ళకు కూడా చదువు నేర్పించేటటువంటి ఆ శిక్షణా కేంద్రాల ద్వారా వాళ్ళకి చదువు నేర్పించాలి. ऐसी समस्या से तीन अलग अलग उपायों से निपटा जा सकता है। तीन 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 अलग उपाय क्या है वो उपाय? एक, बच्चा स्वयं अपनी पढ़ाई जारी रखने में रुचि दिखाए। पहला क्या है? बच्चा अपने आप अपने पढ़ाई को जारी रखने में रुचि दिखाना चाहिए। నేను చదువుకోవాలి అనే ఆలోచన పిల్లవాళ్ళలో కలగాలి. మాతాపితాకు శిక్షిత్ కర్కే, వాళ్ళ తల్లిదండ్రులకు కూడా తెలియజేయాలి. దీనివల్ల వచ్చేటటువంటి సమస్యలు ఏంటి అనే దాని గురించి కూడా వాళ్ళకి తెలియచేయాలి. और बच्चों से काम लेने वाले मालिकों में आत्मनियंत्रण की प्रवृत्ति का विकास करके। తీసరా హై, ఎవరైతే ఈ పిల్లవాడిని పనిలో పెట్టుకుంటున్నారో అతనికి తెలియచేయాలి. ఏమని? తాకి వే ఉన్ బచ్చోం కో అప్నే బచ్చే జైసా హి సమజే. ఈ పిల్లల్ని కూడా తమ పిల్లల్లాగా భావించి ఆ పనిలో పెట్టుకోకుండా ఉండేలా చేయగలగాలి. इन तीनों से पहला क्या है? बच्चा स्वयं अपनी पढ़ाई जारी रखने में रुचि दिखाना चाहिए। दूसरा है माता पिता को शिक्षित करके। तीसरा, बच्चे से बच्चों से जो काम लेने वाले मालिक होते हैं उन मालिकों में आंतर आत्मनियंत्रण की प्रवृत्ति का विकास करके। इन तीनों तीनों के द्वारा अलग अलग उपायों के द्वारा हम इस बाल मजदूरी समस्या को दूर कर सकते हैं। यहाँ देखिए बच्चों, यहाँ एक व्यक्ति आपको, महान व्यक्ति आपको दिखाई दे रहा है ना, इनका नाम है कैलाश सत्यार्थी। क्या नाम है बच्चों? कैलाश सत्यार्थी। उन्हें बच्चों और युवाओं के दमन के खिलाफ और सभी को शिक्षा के अधिकार के लिए संघर्ष करने के लिए शांति का नोबेल पुरस्कार दिया गया है। अब बाल मजदूरी के समस्या को हटाने के लिए उन्होंने प्रयत्न किया था। उन प्रयत्नों के फलरूप इन्हें नोबेल पुरस्कार भी मिला है। इन इस महान व्यक्ति का नाम है कैलाश सत्यार्थी। और है बच्चों, यहाँ पर कुछ व्याकरणांश हैं, आप देख लीजिए व्याकरणांश।
और गृह कार्य हैं। पहला प्रश्न है, भारत में प्रमुख समस्याएं क्या क्या हैं? दूसरा प्रश्न है, बढ़ती जनसंख्या को रोकने के लिए कलाम जी ने क्या उपाय बताए? तीसरा है, महिला साक्षरता की क्या आवश्यकता है? ओके बच्चों, इन तीनों प्रश्नों के उत्तर लिख लिए लिख कर लाइए। धन्यवाद।